जम्मू कश्मीर 370 और 35 ए, ये तीन विषय आजकल खूब चर्चा में हैं और ख़ासतौर पे मामला जब 35 ए को लेकर कोर्ट में हो तो राजनीति में भी इसकी चर्चा होना स्वाभाविक है। जम्मू कश्मीर की क्षेत्रीय पार्टियां पीडीपी, नेशनल कॉन्फ्रेंस, इनके नेता उमर अब्दुल्ला और महबूबा मुफ्ती, इन्होंने जिस तरह के बयान दिए उसने कई प्रश्नों को जन्म दिया है और उन्हीं प्रश्नों पर आज हम जवाब लेंगे। हमारे साथ हमारे विशेष मेहमान हमारे साथ जुड़े हैं डीके दूबे। आप संविधान, संवैधानिक मामलों के जानकार हैं, संविधान विशेषज्ञ हैं और जम्मू कश्मीर पर आपका अच्छा खासा अध्ययन रहा है, इसीलिए तो दुबे साहब, अभी जब हम इन नेताओं के बयान सुन रहे थे तो बड़े अलग-अलग किस्म की बातें आई। कुछ तो लोगों को भड़काने वाले बयान थे कि यदि पैंतीस से कुछ हुआ तो क्या कर देंगे, क्या कर देंगे, वो सब बातें बाद में। मगर उन्होंने सबसे जो मूल में सवाल उठाया वो उठाया इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन का। वो दरअसल मसला क्या है? वो बार-बार कह रहे हैं कि कुछ शर्तों के साथ वो लोग शामिल हुए। ये शर्तें क्या हैं ये समझ में नहीं आ रही, जिनके ऊपर इतनी सारी बातें हो रही हैं। इस पर ज़रा थोड़ा तफसील देंगे।
मुझे लगता है कि सबसे पहले हमको ये क्लियर कर लेना चाहिए कि एक्सेशन और इंटीग्रेशन का प्रोसेस क्या था। जब तक हम इंटीग्रेशन का प्रोसेस पूरा नहीं जान लेते तब तक हम जम्मू कश्मीर के इस मसले को जस्टिफाई नहीं कर पाएंगे। हिंदुस्तान दो प्रकार के एडमिनिस्ट्रेशन में है। एक ब्रिटिश इंडिया है जिसका टू नेशन थ्योरी आई, पार्टीशन हुआ, हिंदुस्तान और पाकिस्तान बना। बाकी साढ़े पाँच सौ से ऊपर रियासतें हैं जिनका ब्रिटिश इंडिया के साथ रिलेशन है। After all sovereignty British India की है, लेकिन ये कुछ हद तक स्वायत्तता रखते हैं। और अब जिस समय अंग्रेज यहाँ से जा रहा है उस समय हम रीडिफाइन कर रहे हैं, रिन्यू कर रहे हैं। तो रिन्यू करते समय हमने कहा कि क्या पुराने रिलेशंस को नए फ्लेवर में ला सकते हैं, क्योंकि अब तो कॉन्स्टिट्यूशन नया बन रहा है और कॉन्स्टिट्यूशन अगर नया बन रहा है तो जो रिलेशंस अंग्रेज के साथ हैं वो रिलेशन भी रीडिफाइंड होंगे। इसलिए हमने क्या किया कि इनिशियली सभी राज्यों को बुलाया पच्चीस नवंबर, पच्चीस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को माउंटबेटन की अध्यक्षता में, और इन स्टेट्स को आह्वान किया कि देखिए आपको एक्सीड करना है, वो हिंदुस्तान में करें या पाकिस्तान में करें, और इसके अलावा आपकी जो बाध्यता है वो ये है कि आपको एक्सेशन वहीं करना होगा जिससे आपकी बाउंड्री लगती है। तो जाहिर सी बात है कि किसी भी राज्य को स्वतंत्र रहने का अधिकार नहीं है इसमें, माउंटबेटन के प्लान में या उस समय का जो प्लान आया, और किसी भी राज्य को ऐसे राज्य, ऐसे देश में विलय होने का अधिकार नहीं जिससे उसकी बाउंड्री ना लगती हो। यानी कि हैदराबाद पाकिस्तान नहीं जा सकता और बलूचिस्तान हिंदुस्तान नहीं आ सकता। एक तो ये बात। अब हमने इनिशिएशन जब किया तो एक अंडरस्टैंडिंग बनाई इनिशियल अंडरस्टैंडिंग वो था इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन, अधिमिलन पत्र। अधिमिलन का मतलब अगर हम सही से निकालें, डिक्शनरी मीनिंग और लीगल मीनिंग में निकालें, तो अधिमिलन का मतलब होता है रिलेशंस को बढ़ाना, अभिवृद्धि करना। हमने वो रिलेशंस अभिवृद्धि करने के लिए एक इंस्ट्रूमेंट एक्सेशन बांटा कि इनिशियली इस पर हमको सहमति बनानी है। वो इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन सभी रियासतों को एक ही फॉर्मेट बांटा गया, उसमें किसी भी रियासत के लिए कुछ भी एक्स्ट्रा लिखना या काटना संभव नहीं था।
ठीक है, इसमें एक शब्द जो आपने अभी बोला, अक्सर हम जब सुनते हैं तो जम्मू कश-, जम्मू कश्मीर के भारत में विलय की बात, ये ऐसा कहा जाता है, लेकिन आपने एक शब्द इस्तेमाल किया अधिविलय, ये ज़रा थोड़ा इसके बारे में अंतर क्या है थोड़ा समझाएंगे।
अधिमिलन देखिए, जब आप गवर्नमेंट ऑफ इंडिया 1935 पढ़ेंगे, क्योंकि संविधान से पहले वही संविधान है, उसके सेक्शन 311 में इंडिया की डेफिनेशन है और उस डेफिनेशन में उसने कहा कि British India including princely states, यानी कि भारत जो है ब्रिटिशर्स के समय पर भी ब्रिटिश इंडिया और प्रिंसली स्टेट मिलाकर है। इसलिए जब पासपोर्ट बनता था ना उस समय, तो आपको ब्रिटिश इंडिया से लेना पड़ता था, आप किसी प्रिंसली स्टेट के राजा क्यों ना हो, आपको पासपोर्ट उनसे लेना पड़ता क्योंकि बाउंड्रीज उनके पास थी। अब जब ऑलरेडी इंडिया ये है और अंग्रेज यहां से जा रहा है, तो जब इंडिया से रियासतें बाहर हैं ही नहीं तो विलय क्यों होगा? जब उस इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन को उस सभा में बांट दिया गया तो राजा सब ले गए, और राजाओं को सिर्फ इतना अधिकार था कि वो अपना नाम पता लिखते कौन सी रियासत है और नीचे वो अपनी सील लगाते और उस इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन को गवर्नर जनरल को दे देना था। गवर्नर जनरल ने उसको एक्सेप्ट करना था और उसने सिर्फ इतना देखना था कि हमारी उस राज्य की ज्योग्राफिकल बाउंड्री हमसे मिलती है कि नहीं मिलती। अगर बलूचिस्तान है वो तो गवर्नर जनरल ने मना कर देना है क्योंकि पॉलिसी में नहीं है। इसलिए हमने उसमें यह भी रखा कि गवर्नर जनरल उसको फाइनल करेगा देखने के बाद। सभी राज्यों ने, मोस्टली जितने भी राज्य थे, सभी राज्यों ने एक ही इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन पर साइन किया जिस इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन पर जम्मू कश्मीर के महाराजा ने साइन किया। इसलिए यह कह देना कि दोनों में कुछ फर्क है, या शेख अब्दुल्ला कह दें या उनके बेटे या उनके बेटे उमर अब्दुल्ला आजकल कह रहे हैं, या मिसगाइड करने का प्रयास किया जा रहा है, मुझे लगता है कि उन सभी को पहले संवैधानिक प्रक्रिया पढ़नी चाहिए। और ये इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन साइन करने के बाद हम नई स्टेप पर आए तो हमने कहा अब हम बाकी के जो कानून हैं वो सारे एक साथ कैसे अमलगमेट हो जाएंगे। तो हमने इनिशियल वे पर इस पर किया और इसके बाद हमने पुनः धीरे धीरे करके अभिवृद्धि करनी शुरू की, भाई ये भी सब्जेक्ट है, ये भी सब्जेक्ट है, ये भी सब्जेक्ट, तो उसको कहा गया रिवाइज्ड इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन।
और या फिर हमने कहा कोविनेंट। इतना हो गया। इसके बाद संविधान बन ही रहा है यहाँ। तो अब ये राज्य जब भारत में पुनः नए फ्लेवर में आ गए तो अब संवैधानिक इंटीग्रेशन कैसे होगा, ये हमारे सामने समस्या है। क्योंकि कैसे कानून पास होंगे, ये भारत तो हो गया नया, क्योंकि अब डोमिनियन ऑफ इंडिया पाकिस्तान में गया नहीं, हिंदुस्तान में आ गया। अब इसको नया रिलेशन कैसे दें कॉन्स्टिट्यूशनल, उसके लिए डॉक्टर अंबेडकर ऑलरेडी ड्राफ्ट बना रहे हैं। तो उसमें हमने क्या किया कि इन राज्यों में पहले तो ये रखा कि आप अपने अपने संविधान बना लीजिए राज्यों के। तो हम इनिशियली दो संविधान बनाने शुरू किए थे, और बी एन राव का संविधान देखेंगे तो तीन संविधान बनाना शुरू किया हमने, प्रोविंस का, सेंट्रल का और प्रिंसली स्टेट का। तो प्रिंसली स्टेट्स को यह ऑफर दिया गया कि भाई अपने संविधान आप बना लीजिए लोकल इश्यूज के, और केंद्र में संविधान बन ही रहा है। प्रिंसली स्टेट्स ने कुछ ने अपने यहाँ कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बना भी ली, काम शुरू कर दिया। जम्मू कश्मीर की जहां तक बात आती है वो 1939 में ही बना चुके थे अपना काम, ऐसे आगे बढ़ा। अब जब स्टेटों के संविधान बन, बन रहे थे तो जाहिर सी बात है कि सारे स्टेट्स अपने अपने हिसाब से सोच रहे थे, और वो प्रीवी पर्स भी डिसाइड करना था कि भाई उनको ला, राजा को लाभ हानि क्या होगा। ऐसी परिस्थिति में हमने बी एन राव की एक कमेटी बनाई। बी एन राव ने वहाँ राजाओं से बात की, एक ड्राफ्ट बनाया और कहा कि भाई ये है। वो सफल नहीं हो पाए तो हमने एक एम के वेलोडी कमेटी बनाई। एम के वेलोडी कमेटी ने ये फाइनलाइज किया कि भाई ये राज्यों के संविधान होंगे, सभी राज्यों के। डॉक्टर अंबेडकर फाइनली, और सरदार पटेल का ये योगदान है, जब कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली डिबेट पढ़ते हैं तो वो ये कहते हैं कि भाई इन राज्यों के अलग संविधान की बजाय जो यूनियन का संविधान बन रहा है इसी संविधान में इसको अटैच कर देते हैं और यूनियन स्टेट रिलेशन का एक चैप्टर बना देते हैं। तो ये जो सेवन शेड्यूल आपके पास लगा हुआ है जिसमें आप यूनियन लिस्ट, स्टेट लिस्ट और कंकरेंट लिस्ट है, ये वही संविधान की पावर है जो स्टेट के थे, वो लाकर हमने यहाँ जोड़ दिए। और प्रिंसली स्टेट अलग हो गया, प्रोविंस अलग हो गया और यूनियन अलग हो गया। तो सरदार पटेल ने फाइनली कहा कि देखिए हम प्रिंसली स्टेट्स के जो निवासी हैं और जो लोग प्रोविंसेस के निवासी हैं, इसमें कोई फर्क नहीं करना चाहते, इनके ऊपर एक प्रकार के कानून लागू होंगे। फिर ये जब इसमें अटैच कर दिया हमने, अटैच करने के बाद ये संविधान फिर से भेजा गया सभी राज्यों में और राजाओं से कहा कि अब इसमें देख लीजिए कि क्या है, क्योंकि संविधान फाइनली हम 17 अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास को बना चुके थे। और आपको ये बात तो सर्वविदित है कि 25 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हमने इसको अडॉप्ट किया। आखिर ये सवा महीना हो क्या रहा था? सवा महीना ये प्रिंसली स्टेट्स में संविधान गया, प्रिंसली स्टेट्स ने इसको रिव्यू किया, रिव्यू करने के बाद पहले उन्होंने अडॉप्ट किया सभी राजाओं ने, और प्रोक्लेमेशन किया। किसी ने 9 नवंबर को किया, किसी ने 23 नवंबर को किया, किसी ने 24 नवंबर को किया, और जम्मू कश्मीर ने 25 नवंबर को किया। और 25 नवंबर को संविधान को एडॉप्ट करके घोषणा करी गई कि अब कंप्लीट हो गया, कॉन्स्टिट्यूशनली भी अब कोई प्रॉब्लम नहीं रही। और इन एडॉप्टेशन में लिखा क्या प्रोक्लेमेशन में राजाओं ने, उन्होंने कहा कि मैं, मेरे वंशज, मेरे उत्तराधिकारी और राज्य में आने वाला, शासन करने वाला कोई भी व्यक्ति जो भी बैठेगा मेरे बाद, वो सब भारत के संविधान को एडॉप्ट करते हैं और भारत का संविधान यहाँ लागू होता है। और साथ में जो एक और इनपुट दिया, वो मेरे को लगता है कि उमर अब्दुल्ला सही सबको पढ़ना चाहिए। वो इनपुट था, in case of any inconsistency between the Constitution of India and the state laws, the Constitution of India will prevail over the state laws. अब आप देखिए, जब कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया प्रिवेल कर गया तो राजा कहां चला गया? राजा चला गया कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर। जब तक उसने अपने यहां संविधान लागू नहीं करवाया तब तक वो है कॉन्स्टिट्यूशन के बाहर, इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन या सब्सिक्वेंट एक्सेशन या वो कोविनेंट। और जैसे उसने संविधान अपने यहां अडॉप्ट किया वैसे वो चला गया संविधान के अंदर। यानी कि राजा है तो संविधान के द्वारा राजा है, अगर संविधान उसको राजा नहीं बताता तो वो राजा नहीं है। और इसका वेल इलस्ट्रेटेड केस आया 1971 में, इंदिरा गांधी सरकार थी, उसने राजाओं के स्टेटस खत्म किए, प्रीवी पर्स खत्म किए। राजाओं ने यूनियन बनाई, सुप्रीम कोर्ट गए, Madhavrao Scindia and others, Madhavrao Scindia उसका लीड कर रहे थे। फिर 1993 तक मैसूर के राजा और बहुत सारे अलग अलग केसेस भी चले गए। सुप्रीम कोर्ट ने डिसाइड किया कि देखिए, instrument of accession is a thing of past and the ruler was the ruler because the Constitution of India was recognising as a ruler. और अगर भारत का संविधान रूलर नहीं बता रहा है तो रूलर नहीं हो सकता, क्योंकि जो कह रहा है कि मैंने इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन साइन किया, मैंने ये किया, वो अब संवैधानिक पोस्ट है और संविधान उसको रिकॉग्नाइज करे तो वो है, संविधान रिकॉग्नाइज नहीं करता तो वो नहीं है। इसलिए अब भारत में जब डेमोक्रेसी आ चुकी है, ऐसी परिस्थिति में राजा और प्रजा भारत में नहीं हो सकती, ये सुप्रीम कोर्ट ने कहा। और राजाओं को अगर पार्लियामेंट खत्म करती है तो ये कॉन्स्टिट्यूशन के फेथ में एक अच्छा कदम है और ये ट्रू डेमोक्रेसी की तरफ बढ़ा हुआ एक कदम है। अब देखिए, जब उमर अब्दुल्ला ये कहते हैं कि हमने साहब इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन साइन किया विद कंडीशंस किया, तो मुझे बताइए इस पूरी प्रक्रिया में कंडीशनें कब आ गई?
राजा ने तो कोई कंडीशन लगाई नहीं। और आप जिनकी बात करते हैं कि मैं, हमने किया, तो आपको जानकर यह भी, आपको यह भी जानना चाहिए कि जब तक नेहरू जी आपके दादा को छुड़ाकर नहीं लाए थे तब तक वो देशद्रोह में अंदर थे। जिन शेख अब्दुल्ला की बात कर रहे हैं वो जेल के अंदर थे।
शेख
शेख अब्दुल्ला का तो एक्सेशन में कोई रोल नहीं है और शेख अब्दुल्ला को पावर भी नहीं थी। शेख अब्दुल्ला तो राजा के अपराधी हैं। नेहरू जी उनको निकाल के लाए कि इनको प्रधानमंत्री बना दीजिए, इनको छुड़वाइए, इनको छोड़कर प्रधानमंत्री। राजा सेक्रीफाइस कर रहा है अधिमिलन के लिए, क्योंकि नेहरू या केंद्र सरकार उसमें बाधा पैदा कर रही है एक्सेशन में। तो आप ये मानकर चलिए कि जब उमर अब्दुल्ला कहते हैं तो उमर अब्दुल्ला का कोई सब्जेक्ट नहीं बनता कि वो इस पर कुछ कह सकें। वो ये कह सकते हैं कि मैं जम्मू कश्मीर का निवासी हूं, इस नाते मैं कह सकता हूं। हमने किया, वो उनके पिताजी की बपौती नहीं थी, वो महाराजा की बपौती थी। उस बात पर कर्ण सिंह ने अभी चार पांच दिन पहले क्लैरिफिकेशन दिया, महाराजा के बेटे, उन्होंने कहा कि एक्सेशन में कोई कंडीशन नहीं थी, एक्सेशन वैसे ही हुआ जैसे पूरे देश का हुआ।
ठीक ठीक।
इसलिए जम्मू कश्मीर में जब कॉन्स्टिट्यूशन बना तब तक कोई भेदभाव किसी भी स्टेट के आधार पर नहीं है। भारत में एक नागरिक है और एक नागरिकता है, निवासी अपने अपने स्टेट के हैं और उन स्टेट्स को कुछ प्रिविलेज हमने दिए हैं, सभी स्टेट्स को दिए हैं। एस सी एस टी का स्टेटस अगर किसी को देते हैं, रिजर्वेशन लेता है तो वो स्टेट के सब्जेक्ट के आधार पर लेता है, वो सभी स्टेटों का है। आपके पास कौन सा नया काम है? इसलिए आप ये कहने का अधिकार नहीं रखते और इस सरे से सिरे से लोगों को सिर्फ बेवकूफ बनाने के लिए ये बातें की जाती हैं, बाकी कॉन्स्टिट्यूशनली लीगली इसमें कोई दम नहीं है।
ठीक है, ये बात समझ में आती है कि इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन और उसके बाद की जितनी भी प्रक्रिया चली उसमें सभी राज्यों के साथ एक समान ही जो नियम है, वो कायदे हैं, वो रखे गए हैं और सभी राज्यों के जो नागरिक हैं उनको समान अधिकार है। इसलिए जम्मू कश्मीर जब में जब ये विशेष अधिकार का नाम लिया जाता है और उसके नाम पर के वहाँ के नागरिकों को फिर वही जो प्रश्न मेरा पैंतीस वाला था कि एक बहुत बड़े सेक्शन को उसकी वजह से बहुत ज़्यादा अधिकारों से वंचित कर दिया गया है और उसकी वजह से बहुत बड़ी एक समस्या अरसे पुरानी खड़ी हुई है। तो पैंतीस ए तक आने का वो सात साल का वक्फा उस समय चल क्या रहा था और ये पैंतीस ए की पैदाइश हुई कहां से?
पैंतीस ए को समझने से पहले 370 समझना पड़ेगा, क्योंकि पावर 370 का इस्तेमाल करते हुए पैंतीस ए का जन्म हो रहा है। 370 जी, इसका जो ओरिजिनल आर्टिकल है वो है 306 कैपिटल ए। बाद में जब कॉन्स्टिट्यूशन फाइनल हुआ तो हमने इसकी रीनंबरिंग करी, तो रीनंबरिंग में इसको नया नंबर मिला, वो था 370। 26 अक्टूबर सन 1947 को अधिमिलन हो गया। जो सब राज्यों कर रहे थे वो उन्होंने भी कर लिया, कुछ ने इनसे पहले कर लिया, बहुताओं ने इनके बाद भी किया। 1948 उनचास तक, 50 तक होते रहे अधिमिलन, वो कोई ऐसी बात नहीं है।
अधिमिलन के बाद सब राज्यों का अधिमिलन चूंकि एक सा है, कॉन्स्टिट्यूशन बन ही रहा है। 17 अक्टूबर 1949, मैंने अभी पीछे भी ये तिथि बताई थी, को अचानक एक सज्जन खड़े हुए पार्लियामेंट में, उस समय कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली डिबेट कहते, कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली कहते थे, और उन्होंने कहा I want to introduce a new article. तो लोगों ने पूछा, और पूछने वालों में सबसे पहले अवध प्रांत से हजरत मोहानी आते थे, मौलाना हजरत मोहानी उनको क्या कर, कहा करते थे। उन्होंने प्रश्न किया, उन्होंने कहा भाई ये क्यों, जब सबका विलय एक सा हुआ है, अधिमिलन सबका एक सा हुआ है, सब कुछ एक सा चल रहा है, तो जम्मू कश्मीर को आप नया आर्टिकल क्यों देना चाहते हैं? और प्रश्न यहां पर यह भी बनता है कि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के जो ड्राफ्टिंग कमेटी, उसका कोई मेंबर क्यों नहीं लेकर आ रहा? सात लोगों की मेंबरशिप थी, या तो डॉक्टर अंबेडकर रख रहे हैं, टी कृष्णामाचारी रख रहे हैं, या कोई कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का जो ड्राफ्टिंग कमेटी का सदस्य है वो आर्टिकल रखेगा। आप ड्राफ्टिंग कमेटी के बाहर का व्यक्ति कैसे ले आया कोई आर्टिकल? ये भी प्रश्न है उस समय। गोपाल स्वामी अयंगार ने जवाब देने शुरू किए और गोपाल स्वामी अयंगार ने ये कहा कि साहब समस्याएं हैं इस राज्य के साथ, इसलिए कॉन्स्टिट्यूशनली पूरा कॉन्स्टिट्यूशन हम आज वहां लागू नहीं करवा सकते, हमको समय चाहिए। लोगों ने पूछा क्यों चाहिए? तो उन्होंने कहा भाई 50% से ऊपर का राज्य पाकिस्तान ने कब्जा कर लिया है, आधे लोग इधर आधे लोग उधर हैं, अभी अभी हमने सीज फायर किया है, लोग शांति में है नहीं और हम यूएनओ जा चुके हैं। ऐसी परिस्थिति में जम्मू कश्मीर राज्य में पूरा संविधान लागू करना ये उचित नहीं होगा। पार्टीशन में भी हमने यही किया कि जो लोग यहाँ आए पहले वो तो यहाँ सेटल हो जाएं, फिर हम देखेंगे कानून हमें क्या करना है। तो पहले जो लोग हैं उनको पहले सेटल करना है। लोग कन्विंस्ड हो गए, उनका बात तो ठीक है इनकी। फिर सवाल आए कि साहब हमें ये बताइए कि हम तो फ्यूचर में रिपब्लिक होने जा रहे हैं, आप क्या कहते हैं? तो उन्होंने कहा कि भाई जम्मू कश्मीर से जो चार रिप्रेजेंटेटिव आते हैं वो चारों हाउस में हैं, उसमें शेख अब्दुल्ला भी हैं, बख्शी गुलाम मोहम्मद भी हैं। तो बोले कि चारों रिप्रेजेंटेटिव, मैंने सबसे बात की, रिपब्लिक में कोई समस्या नहीं है, समस्या ये तत्काल है, इसको सॉल्व करने के लिए एक टेम्परेरी, और वहाँ टेम्परेरी वर्ड उन्होंने बाद में जोड़ा, जो उनके भाषण है उसमें इंतरिम वर्ड इस्तेमाल किया। उन्होंने कहा इंतरिम रूप से हम ये प्रावधान लाकर स्टेट की सिचुएशन को सॉल्व करना चाहते हैं, इसलिए 370 या उस समय का 306A सबसे कम टाइम की डिबेट में पास हो गया। और ये आखिरी आर्टिकल है जो संविधान में जोड़ा गया, और ये आखिरी आर्टिकल तब जोड़ा गया जब प्रियम्बल डिस्कशन करने जा रहे हैं, आज क्लोज करने जा रहे हैं हम संविधान। क्लोजिंग से जस्ट पहले का क्वेश्चन आया, ये स्वीकार हो गया, आर्टिकल बन गया। अब अगर गोपाल स्वामी अयंगार को पढ़ो तो कुछ समस्याओं की वजह से आया, तो समस्याएं सॉल्व हो जाएंगी तो ये चला जाएगा। तो आपको 370 में भी लिखना पड़ेगा, इसलिए 370 में जो इंतरिम वर्ड वो इस्तेमाल करता है ना, 370 के फेस पर लिख दिया हमने।
Temporary provision for the state of Jammu and Kashmir, क्योंकि टेम्परेरी प्रॉब्लम है उसको सॉल्व कर लेंगे। अब कोई आर्टिकल अगर टेम्परेरी बनाया जाए तो क्या-क्या आपको रखना पड़ेगा? टेम्परेरी आर्टिकल में उसको सीज करने की प्रक्रिया भी लिखनी पड़ेगी आपको। तो हमने आर्टिकल 370 में सीज करने की प्रक्रिया लिखी और कहा प्रेसिडेंट जब उसे समझे और उसको लगे कि ये समस्याएं सॉल्व हो गई हैं, वो उसको सीज कर देगा। 370 सीज हो जाएगा तो जैसे बाकी पाँच सौ, साढ़े पाँच सौ रियासतों के ऊपर संविधान अपने आप प्रोक्लेमेशन से लागू हुआ था, वैसे इस पर भी लागू हो रहा है। तो 370 कोई ब्रिज नहीं है जो महबूबा मुफ्ती कह रही हैं कि ये टनल है, इस, इसके बगैर तो कुछ होगा नहीं।
हम्म। हम्म।
370 हमारे द्वारा मेरे एक राज्य में समस्याओं को सॉल्व करने के लिए पार्लियामेंट लेकर आई, कोई जम्मू कश्मीर की असेंबली नहीं लेकर आई, कोई राजा नहीं लेकर आया और कोई वहां की प्रजा नहीं लेकर आई। अब हमने कहा अगर सीज करने का समय ना आए तो, और संविधान तो लागू करना ही है वहां, तो हमने उसमें संविधान के बाकी आर्टिकल्स को वहां इन्फोर्समेंट में लाने की प्रक्रिया 370 में लिखी और ये कहा कि president with modification and exceptions can enforce the articles. ये आर्टिकल इन्फोर्समेंट में वहां आना शुरू हो जाएंगे और जैसे जैसे जो जो समस्याएं वहां सॉल्व होती जाएंगी, जो जो रिस्ट्रिक्शन हटते जाएंगे, वो वो आर्टिकल वहां जा सकते हैं। और जिन आर्टिकल्स में अभी समस्या है कि वो नॉर्मल नहीं हुए हैं, उन आर्टिकल्स को रोक लीजिए, बाकी को लागू कर दीजिए। अब आप सीज करें या लागू करें, पार्लियामेंट जाना नहीं है, तो प्रेसिडेंट अकेला है, राज्य की स्थिति कौन बताएगा कि राज्य में समस्या सॉल्व हो गई कि नहीं हो गई?
हम्म।
वो राज्य बताएगा ना।
हम्म।
अब ये पॉलिटिकल लीडरशिप इसके बीच में नहीं है गड़बड़ करने के लिए। वो राजा ने जो डिसाइड कर दिया और वो हमने मान लिया, और राजा ने कहा भाई ऐसे ऐसे कर लेते हैं, हमने कहा वो ठीक हो गया केंद्र में पार्लियामेंट से।
हम्म।
हम आर्टिकल्स को वहां लागू करें, इन्फोर्समेंट में लाएं, उसके लिए असेंबली से बात कर लीजिए। कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली वहां बैठी थी, सभी राज्यों में बैठी थी, असेंबली से बात कर लीजिए, बात करने के बाद उसको धीरे धीरे इन्फोर्समेंट में ले आइए। इस प्रक्रिया में सबसे पहले हमने 1952 में और फिर 1954 में फाइनली एक कॉन्स्टिट्यूशनल ऑर्डर किया। कॉन्स्टिट्यूशनल ऑर्डर मैं इसलिए कहता हूं क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन ने पावर प्रेसिडेंट को दे दी, प्रेसिडेंट राज्य से बात करके संविधान को वहां लागू करवाएगा। तो 1954 का पहला प्रेसिडेंशियल ऑर्डर या कॉन्स्टिट्यूशनल ऑर्डर आया और उसने वहां पर संविधान के बाकी प्रावधान जो ओरिजिनली 370 में लिखा था कि ऐसे जाएगा, उसने लागू करवाने शुरू कर दिए। पहली चोट में ही अप्रॉक्स 100 आर्टिकल चले गए और तब से लेकर अब तक 1989 तक गए हैं आर्टिकल्स। जब 89 की ये गड़बड़ आई ना और वैली खाली करवाई गई हिंदुओं से, उससे पहले तक प्रेसिडेंट को जो जो आर्टिकल लगता था वो उसको इंप्लीमेंट करवा देता था वहां, राज्य से पूछकर, राज्य से बात करके।
आज तक हम साढ़े चार सौ में से लगभग साढ़े तीन सौ आर्टिकल वहां लागू करवा चुके हैं। केंद्र की जो सूची है वो पूरी लागू है
हम्म।
लगभग, राज्यों के भी मोस्टली प्रावधान लागू, कुछ प्रावधानों को छोड़कर जिससे ये कंफ्यूज करते हैं। ये जो आपने प्रश्न किया ना 35 कैपिटल ए का, ये 1954 के प्रेसिडेंशियल ऑर्डर से आया। ये तो ऐसा आर्टिकल है जिसको प्रेसिडेंट को बनाने का राइट नहीं, प्रेसिडेंट ने तो कॉन्स्टिट्यूशन ही बना दिया जो पार्लियामेंट बना रही थी, और पार्लियामेंट ने आपको पावर दी थी कि भैया जो हमने बनाकर रखा उसको वहां लागू करवा दो समय समय पर, और आपने क्या किया, लागू करवाने के साथ साथ एक आर्टिकल नया बना दिया। उस आर्टिकल को नया नंबर मिला, वो था 35 कैपिटल ए। तो 1954 में जब आर्टिकल 35 कैपिटल ए बना, वहां से 370 की प्रॉब्लम शुरू होती है।
ये जो पैंतीस ए है, एक तो सीधा सीधा ये लगता है कि संविधान में जो फंडामेंटल राइट्स हैं, बुनियादी मौलिक अधिकार हैं, उनकी उसकी मूल भावना के विपरीत, क्योंकि ये इसलिए कह सकते हैं क्योंकि इसमें नागरिकों को जो है कई अधिकारों से, बहुत ज़्यादा अधिकारों से वंचित रखा गया। तो किस किस तरीके के दुष्परिणाम इसमें हमें समाज में देखने को मिले हैं?
पूरे देश को जानने की जरूरत है, बहुत खतरनाक है आर्टिकल 35 कैपिटल ए।
बिल्कुल। हम्म।
आपको किसी को भी फिजिकल किलिंग ना करनी हो, पॉलिटिकल किलिंग करनी हो, किसी भी राज्य में किसी भी समुदाय को, आप 35 कैपिटल ए जैसा आर्टिकल दे दीजिए, अपने आप एक वर्ग समाप्त हो जाएगा। क्यों? क्योंकि इस आर्टिकल में लिखा क्या पता नहीं, लिखते समय सोचा भी था कि नहीं सोचा था, प्रोसीजर अलग बात है, उसके अंदर जो लिखा वो तो सोच लेना था। क्या लिखा उन्होंने? उन्होंने कहा इस आर्टिकल से कि permanent residence will be decide by the state, who will be the permanent residence of the state. State का परमानेंट रेजिडेंट कौन होगा?
हम्म।
चलो ये भी ठीक है, डोमिसाइल होता है, यही सभी राज्यों में होता है। आगे जो लिखा वो किसी राज्य में नहीं है। बोले for the purpose of employment,
अच्छा,
for the purpose of resident, for the purpose of scholarship and for the purpose of professional education. अब आप देखिए, किसी राज्य को इतनी पावर दे दीजिए और वो बता दे भैया आपको नौकरी करने का अधिकार नहीं हमारे राज्य में, आपको रहने का अधिकार नहीं परमानेंट हमारे राज्य में, आपको सरकारी सहायता का राइट नहीं हमारे राज्य में, और आपको बची कुची अगर बिल्कुल ही मारना हो तो प्रोफेशनल एजुकेशन का भी राइट नहीं है आपको।
नहीं, ये तो ये तो बहुत ऐसा लगा संविधान के अंदर मौलिक अधिकार है जिसमें भारत का कोई भी नागरिक किसी भी राज्य में जाए, कहीं भी रहे, कुछ भी करे, रोजगार करे, ये तो मौलिक अधिकार है। और ये पैंतीस में जो ये कहा गया ये तो बिल्कुल उसके विपरीत है।
आप देखिए, जब आपने कहा कि ये चार राइट डिसाइड करने का अधिकार राज्य को होगा, राज्य ने क्या किया? राज्य ने कहा पहली बात तो ये कि हम अपने राज्य का निवासी उसको मानेंगे जो 1944 से पहले का होगा। ऐसा क्यों कहा? उसका कारण था क्योंकि पार्टीशन 47 में हुआ और पार्टीशन से पूरे देश में लोग गए, उसको क्या मालूम जम्मू कश्मीर में क्या बला चल रही है, जिसको जहां मिला वो वहां रुक गया।
हम्म। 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 हम्म।
तो जम्मू कश्मीर में जो लोग रुक गए उनको वहां की निवासिता न मिले, इसके लिए 44 पर गए।
यानी जो कट ऑफ डेट जो पीछे की की गई, चवालीस की की गई, क्योंकि हलचल तो ज़्यादा सैंतालीस के आसपास हुई और जो माइग्रेशन इधर की तरफ हुआ उसके बारे में स्पष्ट मानना होगा कि जो पाकिस्तान की तरफ से जो बन गया, वहाँ से हिंदू इधर पलायन कर रहा था, वो जम्मू कश्मीर में आकर बसा, उसको वो राइट ना मिले, इसकी एक कॉन्स्पिरेसी थी, ऐसा कहना है क्या?
हाँ, कैसे रोका जाए उसको?
इसकी एक ये कॉन्स्पिरेसी क्या है?
उसको हाँ, क्योंकि अब इस समय तो देश का सेंटिमेंट अलग है, इसलिए आप वहां रहने से तो नहीं रोक सकते,
हम्म। हम्म।
लेकिन कानूनन अधिकार मत दीजिए तो आगे भविष्य में जब भी ये खुलेगा तो अपने आप मर जाएगा।
हम्म।
अब आप सोचो 1947 में जो स्टेट में घुसा वो 1954 तक उसका स्टेटस क्या है?
हम्म।
1954 तक तो सब ठीक है, 1954 में आपने 35 कैपिटल ए बना दिया और 44 के स्टेटस पर ले गए, तो सात साल राज्य में रहने के बाद वो राज्य का निवासिता से निवासिता का अधिकार खो बैठा।
हम्म। हम्म।
इसके इलस्ट्रेशन आप सुनेंगे तो आपको बड़ा आश्चर्य होगा। पाकिस्तान से आने वालों में अभी हमारे पूर्व प्रधानमंत्री माननीय मनमोहन सिंह जी थे, पाकिस्तान से आए।
ठीक है, गाह जगह थी उनकी।
इंद्र कुमार गुजराल थे, पाकिस्तान से आए।
जी।
लाल कृष्ण आडवाणी जी हैं, पाकिस्तान से आए, और देश के प्रधानमंत्री और गृह मंत्री बने।
हम्म।
लेकिन उसी लॉट में, उसी खेमे में जो जम्मू कश्मीर रह गए, उनको पंचायत में चुनाव, पंचायत चुनाव में वोट डालने का अधिकार भी नहीं।
हम्म।
जम्मू कश्मीर में रहने वाला कोई व्यक्ति अगर देश के बाहर जाएगा तो उसको पासपोर्ट एक ही मिलेगा, एक ही रंग का पासपोर्ट है, वो डिसाइड करता है आप भारत के नागरिक हैं।
भारत भारत सरकार, ठीक ठीक। हम्म।
इसलिए भारत के नागरिक जम्मू कश्मीर के नागरिक में टेक्निकली कोई फर्क नहीं है,
हम्म।
निवासिता में फर्क है।
ठीक।
तो आप जो शब्द इस्तेमाल करें ना, वो ये कहना चाहिए जम्मू कश्मीर में निवास करने वाले व्यक्ति में फर्क क्या है।
हम्म। हम्म।
जो उत्तर प्रदेश में निवास करता है और जम्मू कश्मीर में निवास करता है, ये टेक, ये जो है ये प्रॉपर वर्ड है।
नागरिक वो भारत का है, ये ये सिंपल है, ठीक।
भारत नागरिक तो एक ही है। अभी गिलानी का प्रकरण आया ना सामने, पासपोर्ट लेने वो दिल्ली आए ना, आप भारत के नागरिक हैं इसलिए आप यहाँ पर आए, आप अगर कुछ और होते तो कुछ और लेकर आते।
हाँ। हाँ। हाँ।
इसलिए नागरिक एक निवासिता अलग अलग, जो रिफ्यूजीज हैं वो निवासी तो हमारे देश के हैं पूरे के, लेकिन जम्मू कश्मीर की डोमिसाइल के आधार पर उनको राइट नहीं है।
हम्म।
तो हमने कहा वो पढ़ नहीं सकते, मतलब प्रोफेशनल एजुकेशन नहीं ले सकते, वो घर नहीं बना सकते, वो नौकरी नहीं कर सकते और सरकार की एक पैसे की मदद नहीं ले, ले सकते। आज के डेमोक्रेटिक डेमोक्रेटिक कंट्री में बिना सरकार की मदद के कुछ चल रहा है क्या?
हम्म।
लेकिन आप नहीं ले सकते। ये 35 कैपिटल ए है।
हम्म। ठीक। एक संविधान में 370 में 1D में ये कहा गया कि प्रेसिडेंट को अपने तौर पर कुछ अधिकार है जम्मू कश्मीर के संबंध में, ख़ास तौर पे कि वो कुछ वहाँ के नियमों में, वहाँ के जो भारत के संविधान से इतर कुछ वो अपने हिसाब से, अपनी सोच समझ के हिसाब से वहाँ वो परिवर्तनों के आदेश दे सकता है। गड़बड़ कहाँ पर हुई? क्या प्रेसिडेंशियल ऑर्डर में गड़बड़ हुई जिसके नाते से 35 ए को इंप्लीमेंट किया गया? 35 ए का मिसयूज स्टेट असेंबली ने किया, ये ज़रा समझना पड़ेगा।
371 डी जब आप पढ़ते हैं तो हमने कहा कि president with the exceptions and modification, या तो सीज कर दे एकदम, या प्रावधान सीधा ले जाए, और अगर उसको लगता है ये प्रावधान पूरा नहीं आ सकता, इसका एक क्लॉज अभी वहाँ बाधा है सामान्य जीवन लाने में, तो उस क्लॉज को कुछ एक्सेप्शन और मॉडिफिकेशन, या तो उसको हटा दे या उसको मॉडिफाई करके वहाँ लागू करवा दे। तो ये जो एक्सेप्शन मॉडिफिकेशन की पावर हमने प्रेसिडेंट को दी ना, इस एक्सेप्शन मॉडिफिकेशन में प्रेसिडेंट ने एडिशन कर दिया। एक्सेप्शन मॉडिफिकेशन की पावर को एडिशन की पावर से नहीं देखना चाहिए। एडिशन का मतलब होता है आपको संविधान बनाने का अधिकार हो गया, आपको संविधान बनाने का अधिकार नहीं था, आपको उसी संविधान में कुछ एक्सेप्शन मॉडिफिकेशन के साथ उसको लागू करवाना था।
हम्म हम्म हम्म
अब इसमें कम्युनिकेशन है, देश को जानने की जरूरत है।
हम्म हम्म
जब ये आर्टिकल ये सब गया प्रेसिडेंट के पास, तो प्रेसिडेंट ने एक चिट्ठी लिखी, ऑफिशियल चिट्ठी थी।
हम्म।
उस चिट्ठी में उन्होंने लिखा कि क्या मुझे ऐसे अधिकार हैं कि मैं नया आर्टिकल जोड़ दूं, या इतनी एक्स्ट्राऑर्डिनरी पावर मेरे पास है क्या? ये प्राइम मिनिस्टर को लिखा, ऑफिशियल चिट्ठी। प्राइम मिनिस्टर ने उसका रिप्लाई दिया और प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि देखिए ये सेंसिटिव मैटर है, इसको अनऑफिशियल डिस्कस करेंगे। और ये लेटर है ना, ये भी ऑफिशियल था,
अच्छा, इसमें उन्होंने लिखा कि अनऑफिशियली डिस्कस करेंगे इसको, ये आधिकारिक पत्राचार की ये भाषा है।
डिस्कस करेंगे इसको, ऑफिशियल डिस्कशन का पॉइंट नहीं है, भाषा है, इसलिए इसको हम ऑफिशियली डिस्कस ना करके अनऑफिशियल डिस्कस करेंगे।
ठीक ठीक ठीक।
और ये लेटर भी ऑफिशियल लेटर था,
हम्म हम्म
तो आप समझ सकते हैं कि प्रेसिडेंट को भी एतराज़ था उस समय, वो कह रहा था मेरी पावर नहीं है, कैसे मैं करूं।
ठीक है। हम्म हम्म
और देश के साथ ये कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रॉड था।
हम्म
भाई कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रॉड किसको कहेंगे? कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल जोड़िए और देश को बताइए मत, संविधान में मत लिखिए, कैबिनेट से मत पास करवाइए, लेकिन वो आर्टिकल है।
हम्म।
और हमारे देश की विडंबना देखिए कि 60 वर्षों तक हम ये कहते रहे कि साहब कल्प्रिट 370 है, ये सारी समस्या 370 से खड़ी हुई,
हम्म। हम्म।
और बाद में पता लगा कि नहीं साहब 370 तो की तरह तो 25 आर्टिकल हैं संविधान में, कोई अकेले नहीं है। तो ऐसे 15 राज्यों में 25 आर्टिकल हैं। तो लगा कि जब इतने राज्यों में इतने आर्टिकल से किसी में गड़बड़ नहीं, इसमें क्यों गड़बड़ है भाई?
हम्म।
तब खोजबीन शुरू हुई तो मालूम पड़ा इसमें गड़बड़ 370 कम और 35 कैपिटल ए है।
थर्टी फाइव ए। हम्म।
उसने राज्य में दो प्रकार के निवासी बना दिए, एक वो जिनके पास राइट है, एक वो जिनके पास राइट नहीं है राज्य के अंदर।
हम्म।
अब आपको मैं इसका एक बड़ा अच्छा इलस्ट्रेशन बताता हूं कि गड़बड़ कैसे की जाती है। बख्शी गुलाम मोहम्मद वहां रूलिंग कर, रूल कर रहे थे। जम्मू में स्वीपर्स ने कर दी हड़ताल, सफाई कर्मचारी जिसको हम कहते हैं। तो जाहिर सी बात है कि सफाई अगर ना हो तो बड़ी समस्या है, और हड़ताल पर हैं वो लंबे। तो रूलर ने, मतलब मुख्यमंत्री ने पंजाब से कहा कि मैं कुछ वो दे दीजिए सफाई कर्मचारी ताकि हमारा काम चल जाए। पंजाब ने कहा भैया आपके यहाँ तो ये बड़ी समस्याएं हैं, क्योंकि उनको मेरे को लगता है कि देश के प्रधानमंत्री के अलावा सबसे ज़्यादा पंजाब वाले जानते हैं, तो वो बिल्कुल लगे हुए हैं क्योंकि वो इधर उधर जाते हैं।
हम्म। हम्म।
तो पंजाब ने कहा भाई हम नहीं दे सकते क्योंकि तुम्हारे यहाँ समस्या है, तुम पीआरसी और ये चल चलाते हो, पीआरसी मतलब परमानेंट रेजिडेंट सर्टिफिकेट। तो उन्होंने कहा नहीं नहीं वो तो हमारे हाथ का है, हमें पावर है, हम कर देंगे, आप चिंता मत करो, आप भेजो। भेज दिए गए 5000 या उससे ज़्यादा परिवार। सरकार ने जो आश्वासन दिया था कि हम इनको पीआरसी देंगे, उसमें किया क्या उसने? उसने सर्विस लॉज में एक्सेप्शन जोड़ दिया, सर्विस लॉज में।
अच्छा।
और उसने कहा कि जो लोग सफाई कर्मचारी होंगे उनको पीआरसी की जरूरत नहीं है, वो यहाँ काम कर सकते हैं। अब वो जो गया उसको क्या मालूम मेरे साथ क्या हो रहा है।
हम्म।
उसको तो लगा भैया राज्य ने आश्वासन दिया, मेरे मुख्यमंत्री ने भेजा, उसके मुख्यमंत्री ने आश्वासन दिया, मैं चलाया, मैं काम, मुझे एम्प्लॉयमेंट चाहिए तो मैं यहाँ काम करने चलाया। साहब उनके बच्चे जब एजुकेशन मांगने गए, तो बच्चे बड़े होंगे, पढ़ाएंगे, पढ़ेंगे भी, सरकार से लाभ भी मांगेंगे, तो उन्होंने कहा भैया आपके पास तो पीआरसी नहीं है।
क्यों नहीं है, वो तो ऐसा हुआ था।
हम्म।
तो उन्होंने कहा देखिए आपको रिलैक्सेशन था, मीन्स अगर आप दूसरे शब्दों में कहें you having the PRC for the sweeper work only, तुम हमारे राज्य में स्वीपर का काम कर सकते हो और कोई कार्य हमारे राज्य में नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि मुझे राइट मिला है, राज्य को राइट है, और राज्य तुमको रिकॉग्नाइज नहीं कर रहा है कि तुम यहाँ के निवासी हो। अब वो पांचवी छठी पीढ़ी चल रही है सर, पांचवी छठी पीढ़ी, और पांचवी छठी पीढ़ी को वहाँ प्रोफेशनल एजुकेशन के राइट नहीं है, वहाँ नौकरी करने के राइट नहीं है, सरकार से मदद लेने के राइट नहीं, अपना पक्का घर बनाने के राइट नहीं। जिस देश में दलित साहित्य लिखा जा रहा हो, दलित छुआछूत की समस्या हमारे देश की एक भयानक समस्या है। संविधान और कानून इसलिए बनाए जाते हैं कि ये समस्या समाप्त हो जाए। एस सी एस टी जैसे लॉज हम इसलिए बनाते हैं कि, कि ये समस्या समाधान हो जाए। उस राज्य में संवैधानिक रूप से किसी को स्वीपर घोषित किया जाए। आपने संसार के किसी संविधान में देखा है कि स्वीपर संविधान घोषित करे कि अगर तुम इस घर में पैदा होगे तो स्वीपर ही पैदा होगे, तुम इस राज्य में कुछ कर नहीं सकते स्वीपर के अलावा। वो ऑक्सफोर्ड से डिग्री ले आए, वो दिल्ली यूनिवर्सिटी से डिग्री ले जाए, वो आईआईटी आईआईएम से डिग्री ले जाए, जब राज्य में घुसेगा ना तो स्वीपर वर्क ओनली। वो अपनी मेडिकल की डिग्री नाली में पल रहे कीटाणुओं के ऊपर लगा सकता है, इससे ज्यादा कुछ नहीं कर सकता। और हमारे यहां तो दलित राजनीति होती है।
हम्म।
अभी आप चुनाव में देख लीजिएगा, दलित के आधार पर भी क्या बवाल मचेगा।
बहुत जी जी।
लेकिन क्या उनमें से एक भी दलित नेता ये कहेगा कि जम्मू कश्मीर में भी मेरे ही भाई हैं और उनके साथ इतनी नाइंसाफी कि आप उनको बेसिक राइट तो छोड़ दीजिए, देना एक्स्ट्रा जो उनके अपने आप बाई बर्थ मिलने चाहिए कि वो एजुकेट हो सकें, अपने दम पर खड़े हो जाएं, अपना एक घर बना लें अपने पैसे से।
हम्म। हम्म।
मतलब आपने तो ये कर दिया कि साहब हमारे राज्य में मेरी इच्छा के विरुद्ध जिसको हम चाहेंगे उसको रखेंगे, जिसको नहीं चाहेंगे उसको नहीं रखेंगे।
हम्म। हम्म।
और केंद्र ने पावर दी, भाई वो कैसे कर लेंगे? 370 उनका तो उनने तो नहीं पास किया कि भाई उनके राज्य ने 370 पास कर दिया हो, या राजा ने 370 की कंडीशन लगा दी हो, या कोई कंडीशनल एक्सेशन हो गया हो, ऐसा तो कुछ था नहीं। 370 भी अधिमिलन के 2 वर्ष बाद आया, और 35 कैपिटल ए या प्रेसिडेंशियल ऑर्डर अधिमिलन के 7 साल बाद आया।
हम्म।
और दिल्ली की सरकार ने एक और बड़ा राइट उनको दिया, आर्टिकल 7 जब वहां लागू करवाया सिटीजनशिप का, तो वो जो पाकिस्तान चले गए लोग हैं माइग्रेंट्स, वो अगर वापस देश में आते हैं उसके लिए आर्टिकल सेवन है, उसमें आपने संशोधन कर दिया जम्मू कश्मीर राज्य के लिए।
हम्म।
बोले जम्मू कश्मीर राज्य में जो लोग वापस आएंगे उनको जम्मू कश्मीर राज्य डिसाइड करेगा कि ये यहाँ के डोमिसाइल हैं कि नहीं है, केंद्र सरकार नहीं करेगी।
हम्म।
देश में घुसने के लिए आपको चप्पे चप्पे में घुसने के लिए केंद्र से परमिशन चाहिए होती है, जम्मू कश्मीर राज्य में नहीं चाहिए।
हम्म।
इसलिए उन्होंने क्या किया, उसका मिसयूज कैसे किया, उन्होंने कहा साहब जो लोग पाकिस्तान से मुस्लिम्स आते हैं उनको हम दे देंगे, उनको उन्होंने डोमिसाइल देना शुरू कर दिया। डोमिसाइल के बेस पर उन्होंने सिटीजनशिप क्लेम कर दी, पाकिस्तान से आए लोग। ऐसे डेमोग्राफी चेंज करी, हिंदू टिक ना पाए और मुस्लिम आता जाए।
हम्म। हम्म हम्म।
और 1989 तक वो सिचुएशन बन गई इन दोनों में कि हिंदू माइनॉरिटी में आ गया और मुस्लिम मेजोरिटी में आ गया, और एक दिन उन्होंने प्रहार कर दिया और बोले तुम जाओ।
हम्म।
भागना पड़ा लोगों को वहां से, माताएं बहनें छोड़नी पड़ी, कुछ निकाल पाए कुछ नहीं निकाल पाए, जैसे भी हुआ।
कश्मीरी हिंदुओं को वहां से निकाला गया। हम्म।
ये परिणाम था 35 कैपिटल ए का सर,
हम्म।
ये परिणाम था 370 के मिसयूज का, जो जम्मू कश्मीर राज्य ने तो पावर मिलने के बाद किया और बाई फ्रॉड पावर दिल्ली ने दी,
हम्म। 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 मतलब इतना बड़ा अन्याय हुआ और पूरी डेमोग्राफी को चेंज करने का बड़ा खेल हुआ और उसमें दिल्ली सरकार ने पूरा खाद पानी उस समय की जो भी थी उनको वो देते रहे और वो कानून की आड़ में, और उस, उसमें आपने एक बहुत बड़ा शब्द भी इस्तेमाल किया, कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रॉड।
राज्य का कोई रोल ही नहीं था।
अब जब इतना बड़ा कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रॉड है तो ये भी समझना होगा कि लगभग सत्तर साल के करीब हुए ये सब चीज़ें चलती रहीं, आ, किसी ने कभी ऐसा सोचा नहीं कि इसके इतने बड़े कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रॉड के विरुद्ध कुछ कानूनी रास्ता भी अख्तियार करें, कुछ कोर्ट में, हालांकि अब आप कुछ लोग तो गए हैं ऐसा ठीक है, लेकिन संवैधानिक रूप से भी जैसा इस, इन इन प्रावधानों को जोड़ा गया उन्हें हटाने के कोई रास्ते थे, किस तरह के विकल्प थे या कभी सोचा ही नहीं गया क्योंकि राजनीति उस तरह की नहीं थी।
जिस दिन ये पता लगा आज से 10 साल पहले कि भाई कल्प्रिट 370 से बहुत ज़्यादा 35 कैपिटल है, तब इसका इलाज शुरू हुआ। घाटी में लोग हमेशा कहते रहे 370 हमें चाहिए, एक ग्रुप कहता रहा 370 हटाएंगे, एक कहता रहा नहीं रखेंगे। आपको बताऊं कि जम्मू कश्मीर असेंबली ने रिकमेंडेशन करी 370 उड़ाने की, जम्मू कश्मीर राज्य ने रिकमेंडेशन करी केंद्र को कि 370 खत्म कर दीजिए, हमें बहुत प्रॉब्लम है। पंडित नेहरू ने पार्लियामेंट में जवाब दिया कि ये आर्टिकल घिसते घिसते घिस जाएगा, इसको खत्म करने की जरूरत नहीं है।
अच्छा।
मतलब अगर गलती हो भी गई थी तो राज्य सुधारना चाहता है,
हम्म हम्म हम्म।
लेकिन आप सुधारने को तैयार नहीं थे। केंद्र को यह समझ ही नहीं आ रहा था कि 370 इज द प्रॉब्लम,
या वो समझना नहीं चाह रहे थे।
या वो समझना नहीं चाह रहे थे। तो राज्य डिमांड कर रहा था कि 370 हटाओ, राज्य में आंदोलन चल रहे थे 370 हटाओ, इधर जम्मू और लद्दाख में, और केंद्र कह रहा था नहीं जरूरत है हमें भी।
हम्म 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 हम्म।
तो आप सोच सकते हैं कि कल्प्रिट कौन है, राज्य की सियासत या दिल्ली? इसका जो मेन कल्प्रिट है वो दिल्ली है।
तो ये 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 बातें जो है लगभग साठ साल तक जनता की नज़रों से दूर रही। ये पता ही नहीं लगने दिया गया कि दरअसल सारी गड़बड़ जो थी वो थी कहाँ और कर कौन रहे थे लोग। ये बात भी छुपा के रखेगी। आज ठीक है, आपने दुबे जी बताया कई चीज़ें अब सामने आ रही हैं। आपने बताया संसदीय कुछ इसके रास्ते भी थे, जैसा आप कह रहे हैं कि स्टेट कह रहा था और प्रधानमंत्री मना कर रहे थे, यानी अगर 370 के तहत स्पेशल पावर में 35 ए को जारी किया गया प्रेसिडेंशियल ऑर्डर्स के तहत, अगर 370 को रिपील करते तो फिर क्या वो 35 ए भी अपने आप डाइल्यूट हो जाती, ख़त्म हो जाती? ये ये किस तरह का प्रोसेस चलना था? यदि संसदीय रास्ता अगर सच में हम पूछें तो क्या हो सकता था उस समय?
देखिए, जो लोगों ने कहना शुरू किया ना 370 तब तक नहीं उड़ाया जा सकता जब तक कि स्टेट असेंबली कंकरेंस ना दे दे, वो उस परिस्थिति में है जब प्रेसिडेंट उड़ाना चाहेगा बिना पार्लियामेंट जाए, तो प्रेसिडेंट और राज्य मिलके 370 उड़ा दे।
हम्म हम्म।
जैसा राज्य कह रहा था प्रेसिडेंट को कि साहब इसको हटा दीजिए, या बहुत लोग वहां से कह रहे थे कि इसको हटा दीजिए, तो राज्य तो अब तो कह नहीं रहा। तो लोगों का कहना है 370 कैसे हट सकता है जब तक राज्य नहीं कहेगा। साहब 370 प्रेसिडेंट वो पार्लियामेंट की पावर में ही आता है ना, 370 कॉन्स्टिट्यूशन से बाहर तो नहीं है, that is a part of constitution of India.
ठीक है।
और 368 में केशवानंद भारती का जो देश का सबसे बड़ा जजमेंट था, उसने कहा कि भाई पार्लियामेंट को each and every article including fundamental rights and preamble amend करने का राइट है। वो बेसिक स्ट्रक्चर चेंज नहीं कर सकते, बाकी सब कुछ चेंज कर सकते हैं।
हम्म
हम तब से 1973 से लेकर अब तक उसी पे चल रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट में जितने केसेस भी जाते हैं वो केशवानंद भारती पे ही डिफाइंड होते हैं। और केशवानंद भारती उसमें कह रहा है कि हर एक आर्टिकल अमेंड कर सकता है, तो क्या 370 कॉन्स्टिट्यूशन का हिस्सा नहीं है?
हम्म।
सरकार कुछ गलत करे तो पार्लियामेंट सही कर सकती है और उसको अमेंड कर सकती है। लोगों को सरकार के खिलाफ अधिकार है, उस अधिकार को भी अमेंड कर सकती है, बेसिक स्ट्रक्चर नहीं कर सकती। तो आप मुझे बता दीजिए 370 उसके बाहर है क्या?
हम्म।
370 तो उसके अंदर है।
हम्म।
अगर 370 उसके अंदर है तो पार्लियामेंट को 368 में जो फुल प्रोसीजर है उस प्रोसीजर में किसी आर्टिकल को अमेंड करने के लिए दो तिहाई बहुमत चाहिए।
हम्म।
जिस दिन दोनों हाउस दो तिहाई बहुमत रख लें उस दिन 370 को वो हटा सकते हैं। 370 पार्लियामेंट ने बनाई, पार्लियामेंट हटा सकती है। राज्य की कंकरेंस हमें सिर्फ तब चाहिए जब प्रेसिडेंट हटाना चाहता है, पार्लियामेंट नहीं। अब आपका वो दूसरा प्रश्न कि 370 हट जाएगा तो क्या होगा? ये जो महबूबा मुफ्ती ने बोल दिया, ये जो उमर अब्दुल्ला ने बोल दिया कि हम तो रहेंगे ही नहीं,
जी। हम्म। तो यहाँ यहाँ परेशानी इनको किस बात की है जो ये इतनी मिसगाइड कर रहे हैं, मिसगाइड, और वो अपने पॉलिटिकल इंटरेस्ट की खातिर ये कह सकते
इनकी परेशानी नहीं, ये मिसगाइड करना जनता जनता को, बस मिसगाइड करना। ये तो 370 और आप स्पेशल स्टेटस और उसकी बात करते हैं, ये तो टेम्परेरी फला वो उसकी शेड्यूल एरिया घोषित कर देते हैं हम राज्य के अंदर।
हैं।
दार्जिलिंग को शेड्यूल एरिया घोषित कर दिया, ममता बनर्जी की पावर वहां कम कर दी, बोडोलैंड घोषित कर दिया, नागालैंड को घोषित कर दिया, या इधर हमने लद्दाख काउंसिल बना दी। कहाँ है 370, 371, A B C D कुछ भी?
हम्म।
अरे भाई, हमारे राज्य के, हमारे देश के एक राज्य के अंदर भी अगर कोई समस्या है तो उस राज्य से के बगैर हम उस राज्य से उस टेरिटरी को भी डायरेक्ट कनेक्ट कर लेते हैं और कहते हैं कुछ पावर्स इसमें राज्य के पास होंगी, बाकी पावर सब केंद्र के पास होंगी।
हम्म।
इसलिए अगर हमने एक राज्य को कोई प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए कोई आर्टिकल बनाया तो इसका मतलब ये नहीं कि वो सुपर आर्टिकल हो गया, और इसका मतलब ये नहीं कि वो आप, आप हटा ही नहीं सकते।
हम्म। हम्म।
और हमारी तो ये वो, आप क्यों मिसगाइड करते हैं देश को? आप बताओ ना कौन सी कंडीशन थी, वो कंडीशन दिखाएंगे। और इंस्ट्रूमेंट वैक्सेशन की कंडीशन थी वो तो सभी राज्यों में थी,
हम्म।
और इंस्ट्रूमेंट वैक्सेशन की जो कंडीशन थी वो तो इनिशियल इंटीग्रेशन की प्रोसेस था, फिजिकल इंटीग्रेशन का। फिर प्रोक्लेमेशन, मैं तो बार बार उमर अब्दुल्ला से एक शब्द, एक बात पूछूंगा, क्या उन्होंने 25 नवंबर सन उन्नीस सौ उनचास का महाराजा का प्रोक्लेमेशन पढ़ा है
हम्म।
जिसमें वो संविधान को अपने यहां लागू करवा रहे हैं और उस संविधान ने उस महाराजा को ही खत्म कर दिया?
हम्म।
वो खत्म तो हो गए महाराजा। अगर उस प्रोक्लेमेशन में इतनी ताकत नहीं थी तो महाराजा तो अभी जिंदा होता, वहां राजा बैठा होता।
हम्म।
तो आप मुझे बता दो, राजा खत्म हो गया उस प्रोक्लेमेशन से, और आप कहते हो साहब हम हैं, हमने ये किया वो किया।
हम्म।
अगर राजा के इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन में आज भी इतनी जान होती या कोई डॉक्यूमेंट में इतनी जान होती तो राजा भी अभी वहां राजा बना बैठा होता।
दूबे जी, ये तो समझ में आ गया कि जिस तरह से सारा मामला चला है उसमें एक बहुत जिसको कहते हैं गोपनीयता बरती गई और कोई मुझे लगता है कि संसदीय प्रक्रिया का पूरी तरह पालन नहीं किया गया और पूरी तरह से देश की जनता को अंधेरे में रखा गया, संसद को अंधेरे में रखकर जिस तरह से ये हुआ और फिर उसके रिपरकशंस, उसके नतीजे, परिणाम हमने ज़मीन पर देखे किस तरह से जम्मू कश्मीर का समाज जो है वो उसका एक बहुत बड़ा वर्ग परेशान रहा, वो आज भी उन तकलीफ़ों का सामना करता है। लेकिन मामला चूंकि अब अदालत में है तो ऐसे कौन से तर्क हो सकते हैं जो अदालत की कानून की कसौटी पर जिसको कहते हैं वो खरे उतरें और इस पैंतीस ए का जो दुरुपयोग हुआ है उसे ख़त्म करें, पैंतीस ए को ही ख़त्म करें, धारा 370 का क्या होगा? ऐसे कौन से तर्क हैं जो अदालत में सटीक रूप से खड़े रह सकते हैं?
दो प्ली उसमें मुख्य हैं। एक तो ये है कि 35 कैपिटल ए को लाने की प्रेसिडेंट को पावर थी क्या बिना पार्लियामेंट के? अब अगर दूसरा पहलू उसमें है कि पावर थी, सपोज कोर्ट ने कह दिया चलो ठीक है जैसी थी वैसी थी भैया बन गई, तो अब सत्तर साल से चल रही है, अब क्या करें? तो दूसरा प्रश्न ये है, क्या वो हार्मोनाइजेशन कॉन्स्टिट्यूशन से बिठा रहा है?
वहाँ भी वो खारिज होती है, वहाँ भी वो खारिज होती है।
क्या वो कॉन्स्टिट्यूशन के फंडामेंटल राइट देने के लिए राजी है जो भारत का सिटीजन है?
ठीक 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 ठीक। उसमें निवासियों में उसने फ़र्क किया, निवासियों के अधिकारियों में फ़र्क कर दिया, वो कर नहीं सकते।
फर्क कैसे कर देगा? और दो प्रकार के फर्क किए।
हम्म
एक फर्क ये किया कि citizen of India residing in Jammu and Kashmir but do not having the right.
हम्म
दूसरा, citizen of India residing in Jammu and Kashmir having the right.
हम्म
और तीसरा, citizen of India residing outside of Jammu and Kashmir do not having the right. आप रोहिंग्या जो इलीगली घुसे
हम्म
उनको जम्मू एंड कश्मीर कहता है कि ये निवासी है,
हम्म ठीक
और जो लीगली घुसे वो कहता निवासी नहीं है।
हम्म
दूसरा, जो महिलाएं हैं उन्होंने क्या किया, उन्होंने कहा साहब कि महिलाएं हमारे यहां से जो बाहर विवाह करेंगी उनकी भी निवासिता हम छीन लेते हैं, क्योंकि राइट तो मेरे पास है, केंद्र तो कर नहीं सकता, पावर मेरे पास है, हम कर लेंगे। हमने कहा कि उन्होंने कहा कि साहब हम जो भी यहाँ से राज्य से बाहर जाएगी लड़की उसकी निवासिता छीन लेते हैं। अच्छी बात ये थी कि वो जम्मू हाई कोर्ट में चैलेंज हो गया और जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट ने उसको कहा कि नहीं ये तो अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, मान ली। अब कोई भी व्यक्ति जो महिला जम्मू कश्मीर से बाहर शादी करती है और क्लेम करने जाती है वहाँ, तो मालूम वो क्या करते कहते हैं? वो कहते हैं आपके पास क्या 1944 से पहले का वो है सर्टिफिकेट?
आप बताइए 1944 से पहले उस उथल पुथल में लोग वो सर्टिफिकेट कहाँ से ढूंढ के लाएंगे? जैसे आपने पीछे भी सुना होगा कि फारूक अब्दुल्ला की बेटी नहीं रखती, वो बाहर हो जाएगी, वो बाहर बाहर शादी करती है तो।
हम्म। हम्म।
लेकिन उमर अब्दुल्ला कहीं से ले आए किसी को तो उसको है,
हम्म। हम्म।
उनके बच्चों को भी है, लेकिन बेटी के जो बच्चे हैं उनको नहीं होगा।
हम्म। क्या उम्मीद लगती है आपको फिर ये कहाँ रास्ता चलेगा, या अब ये राजनीति बहुत लंबी चल रही है इस पर?
देखिए, सुप्रीम कोर्ट की बहुत सारी रूलिंगें हैं जिसमें उन्होंने साफ कहा है जो अनकॉन्स्टिट्यूशनल है वो जिस दिन मेरे सामने आएगा उस दिन हम उसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर देंगे। अनकॉन्स्टिट्यूशनल का मतलब वो है ही नहीं। तो जब तक चला रहे हो राजनीति से तब तक चला लीजिए, और अगली तारीख पर हम इस पर निर्णय लेंगे।
ठीक, तो ऐसा तो ऐसा लगता है कि जितनी सब बात हुई उसमें जनता के लिए काफ़ी कुछ हमने दिया है और कोर्ट से भी अभी आशा है कि कुछ ना कुछ अच्छा निर्णय कुछ बहुत जल्द सामने आएगा। और दुबे साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आप इस वार्ता में हमारे साथ जुड़े।